नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में जो डिस्कशन है वो अडानी पावर के रिलेटेड है, क्योंकि एनसीडी के थ्रू कंपनी 500 करोड़ फंड रेज कर रही है, जिसके कारण इस स्टॉक में आज दो परसेंट की तेजी दिखी, जबकि बाजार कंसोलिडेट नेगेटिव फॉर्म में है। और अडानी विलमार, अडानी पावर वाले जो अपडेट थे वो तो हमने हमारे प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है यहाँ भी शेयर करा था, यहाँ देखेंगे तो इसको ज्वाइन कर लें अगर आप बाजार के सभी अपडेट को कलेक्टिवली कहीं एक जगह पाना चाहते हैं। तो यहाँ देखेंगे कि अडानी पावर कर रही है एनसीडी से 5000 करोड़ जुटाने की तैयारी, शेयर दो परसेंट अप ट्रेंड में गया। जीक्यूजी पार्टनर जैसे प्रमोटर के और संस्थागत निवेश में हाल में इन्वेस्टमेंट करा है, अपनी इन्वेस्टमेंट बढ़ाई है। प्रमोटर के होल्डिंग इस समय 75 परसेंट है और पास्ट वन ईयर में स्टॉक 90 परसेंट स्ट्रांग हुआ है। और वन मंथ के ट्रेंड को देखें तो 10 परसेंट डाउन ट्रेंड रहा है और ये स्टॉक इंडिविजुअली नहीं पूरा बाजार ही हमको डाउन ट्रेंड के ट्रेंड में देखने को मिला है। इसके अलावे इस समय एनसीडी के थ्रू कंपनी 5000 करोड़ फंड रेज कर रही है और इस बात का अप्रूवल 28 अक्टूबर 2024 को विचार करेगी अप्रूवल के लिए, और वो 24, 28 अक्टूबर इंपोर्टेंट इवेंट है, आप याद रखें। 5000 करोड़ फंड रेज करना चाह रही है, इसकी अप्रूवल के लिए जो मीटिंग है वो 28 अक्टूबर को होने वाला है। तो यही खबर है। इसके अलावा देखेंगे तो आज का वॉल्यूम लगभग 30 लाख का दिख रहा है और स्टॉक 600 पे विद अराउंड 2 परसेंट की तेजी पे है, वॉल्यूम कंसोलिडेट ही है, लेकिन रिसेंट की जो डिलीवरी रही है वो ठीक ठाक दिख रही है। टेक्निकल भी प्रॉफिट बुकिंग रहे ही है, लेकिन एक बड़ी खबर आई है और इस समय स्टॉक में क्या करना चाहिए तो मैं चाहूंगा कि वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट को देखें। 50 डेमा का सपोर्ट है, यहां देखेंगे जिस प्रकार से ब्रेकडाउन हो रहा है ये 50 डेमा का सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट टूटा तो हो सकता है कि 500 और इसके नीचे के भी ट्रेंड दिखे। इस समय लॉन्ग अगर आपको करना है तो मिनिमम 660 के लेवल को ब्रेकआउट करने दें। ये फंड रेज जैसे न्यूज से ग्रीडी नहीं हो, मैनिपुलेट नहीं हो, जब तक 660 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करे तब तक मेरे व्यूज रिमेन निगेटिव।